जिन विश्यों को आज तक अफवा माना जाता था वो अब सत्य साबित हुए है UPA सरकार इस देश का संचालन किस प्रकार से दसवर्ष करती रही है ये इसकी सच्चाई इस पत्र से प्रगट हुई है किसी भी सरकार के संचालन में अर्थ व्यवस्ता किस प्रकार से चलाई जाती है देश का विकास किस प्रकार से होता है ये सबसे प्रमुख रहता है परियावरन सम्बंदित अनुमतिया मिलना उसमें वर्षों वर्ष लग जाए मनमानी के साथ किसको देनी है किसको नहीं देनी परियावरन की पर्मिशन इसके सम्बंद में अफवाएं थी वो अब सच साबित हुई है इसकी एक कानूनी विवस्ता है उस विवस्ता के अनुकूल देनी चाहिए लेकिन मनमानी से दी जाएं पार्टी का हित किसमे है और पार्टी की इच्छा किसमे है सरकार और कानून ये तै ना करें लेकिन पार्टी तै करें प्रधार मंत्री और सरकार उसमें मुख दर्शक रह जाएं इस आधार पर ये अनुमतियां दी जाती थी या रोकी जाती थी ये देश का जो विकास रुका पिछले कई वर्षों में प्रोजेक्स का विलंब होना उसमें एक प्रमुख माना जाता था ये देश की अर्थव्यवस्ता के साथ एक खिलवार थी बदले की भावना के साथ अर्थव्यवस्ता का संचालन हो रहा था जिसे क्रोनी कैपिटलिजम कहते हैं और लोगों को तकलीफ देने में इनको आनंद आता था यूपिये द्वारा संचालित देश में शासन में जिसको सेडिस्टिक एकनॉमिक्स कहा जा सकता है कि तकलीफ देकर लोगों को उसमें आनंद लेना शासक दल इस प्रकार से देश की अर्थव्यवस्ता का संचालन कर रहा था लिश्चित रूप से जिने अनुमतियां दी गई या जिनकी रोगी जाती थी अब दायत्व पर्यावरन विभाग के उपर है कि इन सब के उपर पुने विचार करे ताकि कानून की विवस्ता फिर कायम हो और इन अनुमतियों का संचालन केवल कानून के मुक्ताबिक हो शासक दल के नेताओं की मनमानी के मुताबिक ना हो in today's newspapers a letter written by the former Environment Minister Mrs. Jayanti Natarajan to the Congress President has been published what was so far rumored has been established to be true any government which administers the country प्रेफ प्रेमस्ट रिस स्प्समाइट इस तो अडिनिस्टर देविड पून मैंध। ले रोप रेति अडिकली गॉन दोडिकली गॉन रूरिंश रूरिप या जी ओ कुछ्छ। प्रे आज डिकली रोच्छी बिल्लाइब। are held up for want of permissions. Today's letter conclusively establishes that it was not these statutory considerations, the mandatory considerations, which weighed with the ruling party and the government, but what weighed with them was the whims of political leaders of the party as to who is to be granted an environmental permission and who is not to be granted an environmental permission. When WIMS overtake legal requirements, this becomes a textbook case of crony capitalism. And this is exactly what the UPA government was practicing. The UPA was a practitioner of sadistic economy. This sadistic economy which the UPA tried to build up was vindictive in nature, wanting to teach some people a lesson and wanting to favor some people. This obviously had to be on corrupt and collateral for collateral reasons. And this is precisely why India suffered in the last few years of the UPA government. I hope the environmental ministry now will go into each of these permissions which were granted and not granted and make sure that these are expeditiously dealt with only as per law and no other consideration. Thank you. Shibati Shila Dixit Ji ke khilaab, unhoney dastavij saabjini kiyo nahi kiya? Mukadma unhoney dharj kiyo nahi kiya? To unhoney uttar padish.